जय श्री राम, जय मां पीताम्बरा। मित्रों, केतु महादशा सीरीज में आज सोलवा video है। आज मैं आपके साथ एक ऐसी tried and tested remedy share करूंगी जो कि केतु की इंटेंस एनर्जी को डेफिनेटली आपके फेवर में लेकर आएगी। ये मेरा खुद का आजमाया हुआ उपाय है जिससे मेरी अदरवाइज कठिन जा रही केतु महादशा में मुझे बहुत राहत महसूस हुई, इसलिए मुझे लगा कि ये आप सबके साथ ज़रूर शेयर करना चाहिए। देखिए, हर ग्रह की अपनी स्वयं की एक एनर्जी होती है, एक पर्टिकुलर नेचर होता है और ख़ास तौर पर जब उस ग्रह की महादशा आती है तो हम सबसे यानी कि जातकों से वो प्लैनेट ऐसा एक्सपेक्ट करता है कि हम सिर्फ उसके दिखाए रास्ते पर चलें या उसके हिसाब से ही काम करें। यदि आप अपनी महादशा के स्वामी के स्वभाव के अनुसार चलते हैं तो ना सिर्फ आपका कठिन से कठिन समय सरलता से कट जाएगा, बल्कि जो कुछ भी अभी तक आपके प्रतिकूल था यानी कि आपके अगेंस्ट था वो धीरे-धीरे अनुकूल होता जाएगा, यानी कि आपके फेवर में होता जाएगा। इसे यदि हम सरल शब्दों में समझें तो मान लीजिए कि एक नदी बह रही है और आपको बस उस बहती धारा के साथ बहते जाना है, तो आपका रास्ता बिना किसी कठिनाई के और बगैर हाथ पांव मारे आराम से पार हो जाएगा। यदि आप उस धारा के विपरीत यानी कि उसके उल्टे डायरेक्शन में तैरने का प्रयास करेंगे तो मझधार से कभी बाहर ही नहीं आ पाएंगे। देखिए, केतु अध्यात्म का प्लैनेट है, मोक्ष का प्लैनेट है। इसकी स्पिरिचुअल एनर्जी इतनी इंटेंस है जितनी स्वयं बृहस्पति की भी नहीं है। वो कैसे? वो ऐसे कि जुपिटर यकीनन आपको धार्मिक बनाता है, लेकिन एक बैलेंस के साथ। मतलब आप धर्म की राह पर चलते हुए भी गृहस्थी, परिवार, सांसारिक सुख, धन संपत्ति सबका आनंद ले पाते हैं। लेकिन केतु के साथ ऐसा बिल्कुल नहीं है। केतु आपको संसार, घर गृहस्थी से काट कर अलग थलग कर देता है और ऐसी सिचुएशंस बनाता है कि ईश्वर और भक्ति के अलावा आपको और कोई रास्ता दिखाई ना दे। केतु एनर्जी को समझने के लिए इस सीरीज की मेरी पिछली वीडियोस को आप अवश्य ही देखें, लिंक सभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि ऋषि मुनि हमेशा पहाड़ की चोटी पर बैठकर ही क्यों तपस्या करते थे? इस प्रश्न के उत्तर को समझने के लिए केतु के कई सिंबल्स यानी कि कारक तत्वों में हम कुछ पर एक नजर डालते हैं। पहला है झंडा यानी कि ध्वजा और शिखर यानी कि किसी पहाड़ या मंदिर की चोटी, उसका टॉप मोस्ट पॉइंट। ये दोनों ही केतु के सिंबल्स हैं। तो बताइए ध्वजा कहाँ फहराई जाती है? ध्वजा फहराई जाती है मंदिर या किसी बिल्डिंग के टॉप मोस्ट पॉइंट पर। झंडा हमेशा ऊंचाई पर ही लगाया जाता है, है ना? पर्वत चढ़ने वाले यानी कि पर्वतारोही जब पहाड़ की चोटी पर पहुंच जाते हैं तो वहां झंडा गाड़ देते हैं।
पहाड़ों के शिखर पर केतु की एनर्जी की प्रेजेंस सबसे ज्यादा होती है। यही कारण है कि बड़े-बड़े तपस्वी निर्जन पहाड़ों की चोटियों पर बैठकर साधना करते थे और इस एनर्जी को यूज करके आसानी से अपना कनेक्शन स्वयं ईश्वर से बना लेते थे। तो यदि आप भी केतु महादशा को हैंडल नहीं कर पा रहे हैं और आपको केतु बहुत तकलीफें दे रहा है, सारी परिस्थितियां आपके अगेंस्ट हैं, तो वो उपाय करें जो मैंने स्वयं करके देखा और उससे मुझे बहुत फायदा हुआ। अपने आसपास कोई ऐसा मंदिर ढूंढे जो किसी पहाड़ी पर स्थित है। ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है कि कोई बहुत बड़ा मंदिर हो, बहुत जाना माना मंदिर हो, कोई शक्तिपीठ हो, बिल्कुल नहीं। कोई छोटा सा भी मंदिर होगा तो भी चलेगा और वो किसी भी देवी या देवता का हो सकता है। यदि गणपति मंदिर मिल जाए तो क्या ही कहने, सोने पे सुहागा। देखिए, हम भारत में रहने वाले लोग इतने भाग्यशाली हैं कि यहाँ हर गांव, कस्बे और शहरों में ऐसे मंदिर आसानी से मिल जाते हैं जो पुराने लोगों ने ऊंचाई पर या पहाड़ियों के टॉप पर बनवाए थे। और पहाड़ों के शिखर पर मंदिरों के बनवाए जाने की प्रथा को मात्र संयोग बिल्कुल मत समझिएगा। इसके पीछे का सॉलिड साइंस मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। ऐसे मंदिरों में केतु के वाइब्रेशंस अपने हाईएस्ट लेवल पे होते हैं जो सीधे आपकी आत्मा को ईश्वर से जोड़ने का काम करते हैं। अब देखिए ना, भारत के कई बड़े-बड़े और प्रसिद्ध मंदिर भी पहाड़ों की चोटियों पर ही विराजमान है। तो चाहे वो माता वैष्णो देवी का स्थान हो या तिरुमाला में गोविंदा तिरुपति बालाजी का। जब मैं मेरी कठिन केतु महादशा के आरंभिक चरणों से गुजर रही थी, तब एक ऐसा ही छोटा सा पर जागृत गणपति मंदिर मेरी नजर में आया जो मेरे घर से कुछ ही किलोमीटर दूर था। गणपति केतु को कैसे कंट्रोल करते हैं इसके बारे में मैं पिछली वीडियो में चर्चा कर चुकी हूँ। उस वीडियो को आप अवश्य ही देखें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आराम से मिल जाएगा। यदि आप अपने हाथ पैरों से सक्षम हैं और स्वस्थ हैं तो पहाड़ी पर बने मंदिरों की सीढ़ियां चढ़कर जाने का प्रयास करें। प्लीज इस बात का ध्यान रखें, शॉर्टकट जहां तक हो अवॉइड कीजिए कि हाँ रोप वे कर लिया, टट्टू पे बैठकर सवार होकर चले गए वगैरह वगैरह। जिम में कूल बनने के लिए हम सब हजारों रुपए देकर घंटों ट्रेडमिल पर दौड़ते हैं, पर भगवान के द्वार पर सीढ़ी चढ़ के जाने में हम सबकी हवा खराब हो जाती है, सबको घोड़ा गाड़ी चाहिए। अब जिस मंदिर की मैं बात कर रही हूँ, जहाँ मैं अक्सर जाया करती हूँ, इस मंदिर में लगभग 200 सीढ़ियां होंगी टॉप तक पहुंचने के लिए और चारों ओर बस शांति, जंगल और बियाबान। यहाँ मैं आपको एक और दिलचस्प सीक्रेट बताती हूँ केतु के बारे में।
जिस किसी भी निर्जन बियाबान स्थान पर आपको एकदम से ऐसी फिलोसॉफिकल फीलिंग आए कि ये दुनियादारी, ये रिश्ते सब माया है, छलावा है, असली शांति तो बस इस वीराने में है, इस पुराने मंदिर में है, तो समझ जाइए कि उस स्थान पर, उस जगह पर केतु की वाइब्रेशंस बहुत हाई है। यदि आप ऐसे स्थान पे साधना करते हैं तो तुरंत अपने इष्ट देव से आपका कनेक्शन बन जाएगा, क्योंकि केतु देव तो चाहते ही यही है कि आप दीन दुनिया, मोह माया को त्याग कर प्रभु की शरण में समर्पित हो जाइए। तो मेरी कठिन केतु महादशा में मैंने इस मंदिर में रेगुलरली जाकर पूजा अर्चना करना शुरू किया। यदि आप विधिवत पंचोपचार पूजन नहीं भी करते हैं तो ऐसे स्थानों पर पहुंचकर, ऐसे मंदिरों में पहुंचकर मात्र ध्यान लगाएं, बैठें और अपने पूरे मन से, अपने दिल की गहराइयों से अपने इष्ट को पुकारें, अपना भाव उन्हें समर्पित करें। देखिएगा केतु महाराज कैसे आपका मैसेज तुरंत आपके इष्ट तक डिलीवर करवाते हैं। जब जब संभव हो, सप्ताह में एक बार, पंद्रह दिन में एक बार, महीने में एक बार ऐसे स्थानों पर ध्यान लगाने अवश्य जाएं, पर सीढ़ियां चढ़कर ही। बार बार जाने से आपकी मुश्किलें धीरे धीरे कम होने लगेंगी। केतु महादशा में मच रही तबाही शांत होने लगेगी। केतु महाराज का मूड आपके लिए पॉजिटिव हो जाएगा। मैंने इसे आजमा कर देख लिया है और आप भी इसे अवश्य ही ट्राई करें। केतु को शांत करने के लिए मेरे आजमाए हुए दो और बहुत ही तीव्र उपाय हैं जिन्हें मैं अगले वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। आगे आने वाली वीडियोस का इंतजार जरूर कीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको जरा भी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालती हूँ आपके पास इसका नोटिफिकेशन आएगा। इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। जय श्री राम, जय माँ पीताम्बरा।